अब हम स्टार्ट करने वाले हैं एक ऐसा क्वेश्चन जिसके अंदर बहुत सारी ट्रांजैक्शन है, बट इन सारी ट्रांजैक्शन को हम क्या करने वाले हैं, चार एक्टिविटीज में डिफाइन करने वाले हैं। वही है हमारा कैश फ्लो, ठीक है। पहला है ऑपरेटिंग, सेकंड है इन्वेस्टिंग, थर्ड है financing and cash and cash equivalent. Operating business के कोर बिजनेस एक्टिविटी से related, sale and purchase of goods, उससे रिलेटेड कुछ भी आपका एक्सपेंस होता है, कुछ भी पैसे का आना जाना होता है, that all is operating. Investing, आप कहीं इन्वेस्ट कर रहे हो for longer time benefit, then it is investing. Financing, आपने किसी से पैसा लिया फॉर योर बिजनेस, उसके लिए जो भी खर्चा देना पड़ा, that is financing. Cash and cash equivalent, हम सोचते हैं it is cash and bank, cash जो हाथ में है, बैंक में जो पैसा है वो क्या सिर्फ कैश एंड बैंक है? नहीं, अब देखेंगे इसके अंदर और भी क्या चीज़ें जुड़ती हैं। चलिए let's start. First cash sales. Cash sales क्या होती है? Cash sale is related to the business core activity. Sale का मतलब क्या? सेल परचेज, मतलब वही कि हम जो गुड्स को सेल कर रहे हैं, हम गुड्स के लिए जो रॉ मटेरियल परचेज कर रहे हैं, तो basically cash sale, cash purchase are operating. हम क्या करने वाले हैं, एक चीज़ ध्यान रखिएगा, यहाँ पे फर्स्ट एक्टिविटी है operating, will write 1 for the operating, second is investing, will write 2 for the investing, third is financing, will write 3 for financing, and fourth is cash and cash equivalent, will write 4 for cash and cash equivalent. Okay, जैसे अब कैश सेल्स, कैश परचेज दोनों ही ऑपरेटिंग है, तो उसमें हम क्या करेंगे, यहाँ पे 1 लिख देंगे। ये 1 लिखने का मतलब है कि it, it belongs to operating activity, it belongs to operating activity. Then rent paid, rent आप क्यों दोगे? ऑब्वियसली आपने एक लैंड ली है, ऑब्वियसली वो बिजनेस के लिए ही ली होगी, बिजनेस के लिए ही ली होगी, इसीलिए जो भी एक्सपेंसेस आप पे करते हो बिजनेस के कोर बिजनेस से related, that will be operating only. तो यहाँ रेंट पेड भी हमारा ऑपरेटिंग है। इनकम टैक्स पेड, पैसा कमाया बिजनेस से, उसके ऊपर टैक्स आया, आपने पे कर दिया, तो वो बिजनेस से रिलेटेड है अगेन। बाकी अगर इन्वेस्टिंग से आया होता है या फाइनेंसिंग, तो उसमें अलग टैक्सेस लगते हैं, ठीक है। तो income tax paid is also operating. Cash in hand, अरे अभी तो बोला cash bank, cash and cash equivalent है, तो इसका मतलब this is 4, cash and cash equivalent, cash in hand हाथ में जाएगा। ऑफिस एक्सपेंस बिजनेस से रिलेटेड है, ऑफिस के खर्चे होते रहते हैं, again operating. Balance and bank, अभी बोला कैश और बैंक का balance cash and cash equivalent हो जाएगा, ठीक है। Sale of machinery by a dealer of machines, आपका काम ही मशीन बेचना है, आपका काम ही मशीन बेचना है, तो आपने मशीन बेची, मतलब आपके लिए तो गुड्स ही बिकी। गुड्स वर्ड का मतलब क्या होता है? जो भी जिस चीज़ का आप काम करते हो उसको हम कहते हैं गुड्स। यहाँ पे मशीन डीलर जो है उसके लिए गुड है मशीन, इन्वेस्टमेंट पार्ट नहीं है, इसीलिए ये इसके बिजनेस की कोर एक्टिविटी है, इसीलिए this is operating not investing, क्योंकि डीलर है वो कार का, तो वो कार ही बेचेगा ना, उसका मेन काम क्या है? कार बेचना, कार परचेज करना। So that is why it is operating. Issue of debentures, debenture issue करो, शेयर इशू करो, कुछ भी, उससे पैसा आएगा बिजनेस के अंदर। बिजनेस ने क्या किया? फाइनेंस एक्वायर किया मार्केट से, तो फाइनेंस एक्वायर किया तो, तो फाइनेंसिंग एक्टिविटी है। So issue of debenture is financing activity. Yes, dividend paid किसके लिए देते हैं हम डिविडेंड? ऑब्वियसली शेयर्स पे देते हैं हम डिविडेंड, तो शेयर्स क्या है? फाइनेंसिंग का पार्ट है, उससे पैसा हम एक्वायर कर रहे हैं, तो डिविडेंड पेड भी हमारा फाइनेंसिंग एक्टिविटी होगा, क्योंकि हम पैसा लेकर या फिर जो भी सोर्सेज से पैसा आ रहा है उसको हम उसका खर्चा दे रहे हैं। So that is dividend paid is also financing. चलिए, cash paid against trade payable. Trade payable क्या होते हैं? क्रेडिटर्स, बिल्स पेएबल, यस, उनको आप पेमेंट कर रहे हो। आप उनको अगर पेमेंट कर रहे हो तो मुझे बताइए, तो दैट इज अ बिजनेस का कोर एक्टिविटी, परचेज किया है उसके लिए पैसे दे रहे हो, बिजनेस का ही एक्टिविटी हुआ ना ये। सो, अगर ये बिजनेस का ही एक्टिविटी है तो that means this is operating. Hmm, purchase of machinery, आप सोचो मशीन, आप क्या आप मशीन का काम कर रहे हो, लिखा हुआ है कहीं? नहीं, तो ये गुड्स नहीं है, ये इन्वेस्टमेंट है, लॉन्गर टाइम बेनिफिट के लिए इन्वेस्टमेंट है, that is why this is investing activity. Second, investing activity. Issue of share capital, अभी बताया, शेयर को इशू करो, डिबेंचर को इशू करो, उससे पैसा एक्वायर करो बिजनेस के लिए, तो this is financing activity. Three, income tax refund. Income tax अगर ऑपरेटिंग है तो इनकम टैक्स रिफंड भी ऑपरेटिंग होगा, पैसा जाना पैसा आना उसी चीज में, so that is why it is operating. Sale of patents, again ये क्या है हमारी इंटेंजिबल एसेट्स, टेंजिबल एसेट हो या इंटेंजिबल एसेट हो, एसेट को लेना और परचेज करना और सेल करना इन्वेस्टिंग ही होता है, क्योंकि वो लॉन्गर टाइम बेनिफिट के हिसाब से हम काम कर रहे हैं। So that is why this is investing activity, that means two. Purchase of marketable securities, अब यहाँ आता है थोड़ा सा चेंज।
हम सोचते हैं कैश एंड कैश इक्विवेलेंट सिर्फ कैश और बैंक, तो मतलब खत्म हो गया। नहीं, परचेज ऑफ मार्केटेबल सिक्योरिटी का मतलब होता है जो इजीली लिक्विडेट हो पाए, ऐसी सिक्योरिटी जिसको जि-, जब भी आप चाहो तब आप लिक्विडेट कर सकते हो, इसीलिए इसे हम कैश एंड कैश इक्विवेलेंट में मानते हैं। 4 कैश एंड कैश इक्विवेलेंट में मानते हैं, ध्यान रखना, मार्केटेबल, नॉन मार्केटेबल नहीं, मार्केटेबल, ठीक है, जिसको आप जल्दी से कन्वर्ट कर सक-, कर सकते हो। Then purchase of goodwill, goodwill क्या है? एसेट, इंटेंजिबल, अभी बोला कोई भी एसेट हो, टेंजिबल, इंटेंजिबल, परचेज हो, सेल हो, इन्वेस्टिंग ही आने वाला है, so that is why this is investing. Next, short term deposits in the bank. Short term deposit का मतलब पैसा डाला, निकाल रहे हो बहुत जल्दी जल्दी, यही तो होता है कैश इन कैश एट बैंक या बैलेंस इन बैंक, वही हुआ ना, any time you can take the money out, that is why short term deposits को भी हम कैश एंड कैश इक्विवेलेंट मानते हैं, ये ध्यान रखना। अभी आया ना समझ, और चीज़ें ऐड हो रही है, मार्केटेबल सिक्योरिटी ऐड हो रही है, शॉर्ट टर्म डिपॉजिट ऐड हो रहे हैं आपके कैश एंड कैश इक्विवेलेंट में, तो ध्यान रखना है कैश एंड कैश इक्विवेलेंट सिर्फ कैश और बैंक नहीं है, बहुत सारी चीज़ें ऐड हो रही हैं। Then purchase of securities, non marketable word लिखा है, नॉन मार्केटेबल ना लिखा होता तो कैश एंड कैश इक्विवेलेंट था, बट नॉन मार्केटेबल है, सिक्योरिटीज परचेज कर रहे हो मतलब आप इन्वेस्ट कर रहे हो, है ना, ऑब्वियसली इन्वेस्टमेंट एक्टिविटी हो जाएगी ये, so that is, that is why this is a investment activity, क्योंकि आप लॉन्गर टाइम बेनिफिट के लिए सिक्योरिटीज परचेज कर रहे हो, ये ऐसा ही है एक तरह से। Cash receive from debtors, debtors are the part of our core activity, creditors, debtors सब, तो उनसे पैसा रिसीव करना या फिर क्रेडिटर को पे करना सब बिजनेस का ही पार्ट है, तो that is why this is operating activity. Understood? तो हमने क्या किया, सारी की सारी ट्रांजैक्शंस को देखा, कौन सी ऑपरेटिंग से रिलेटेड है, कौन सी इन्वेस्टिंग से रिलेटेड है, फाइनेंसिंग से and cash and cash equivalent से। कुछ एक चीज़ें देखते जाओ, बाइफिकेट करते जाओ, बहुत ज़रूरी होता है समझना पहले कि क्या एक्टिविटी है क्या, नहीं समझ में आएगा तो आप पूरी Cash Flow Statement नहीं बना पाओगे, तो पहले इसे ध्यान से समझो। Now we talk about financial enterprises and non-financial enterprises. Financial enterprises कौन सी होती हैं? जहाँ पे पैसे का ही बिजनेस है, मतलब मैं पैसा आपको उधार में दूं, उसका इंटरेस्ट लूं, मैं किसी से लूं पैसा, उसको इंटरेस्ट दूं, यही मेरा काम है, मतलब पैसे से पैसा कमाने वाला ही काम है मेरा। तो फाइनेंशियल एंटरप्राइजेस की बात करें, बैंकिंग हो सकती है, जहाँ पे भी आप पैसा डिपॉजिट कराते हो वहाँ से पैसा इंटरेस्ट पे आता है, so that all is financing. Non financing companies क्या होती हैं? नॉन फाइनेंसिंग कंपनीज की अगर हम बात करते हैं तो again normal course of business, जो हम गुड्स एंड सर्विसेज बनाती हैं वो सारी कंपनीज।
अब हमें क्लासिफाई करना है इनमें से कौन सी ट्रांजैक्शन ऑपरेटिंग है, ऑपरेटिंग, फाइनेंसिंग एंड इन्वेस्टिंग नहीं। देखते हैं क्या होगा, इन्वेस्टिंग है, फाइनेंसिंग है, क्या है, but operating activity for the financial and non financial. Financial मतलब जो मनी में ही डील करती है, जिसका काम ही है ये सब पैसे को खरीदना और सिक्योरिटीज को खरीदना और बेचना, ठीक है, सो वो फाइनेंशियल कंपनी होती है। चलिए देखते हैं, पहले फाइनेंशियल कंपनी की बात कर रहे हैं, Non-Financial की बात नहीं कर रहे। फाइनेंशियल पैसा, purchase of security of the company, securities again related to the money, so yes it is operating, yes it is operating for financing company, yes it is for financing company. मैं एफ लिख रही हूँ फाइनेंसिंग के लिए, ये ऑपरेटिंग है। Brokerage paid for the above purchases, security को परचेज करना फाइनेंसिंग हुआ तो उसके ऊपर का खर्चा भी financing, sorry not financing, operating हुआ, क्योंकि ये फाइनेंशियल कंपनी का ऑपरेटिंग हुआ, ठीक है। अगर बाकी किसी कंपनी की बात करते तो देखते हैं क्या होता। सिक्योरिटीज को परचेज करना, किसी से पैसा लेना, किसी को पैसा देना, उसके ऊपर का खर्चा सारा ऑपरेटिंग है फाइनेंसिंग कंपनी, फाइनेंशियल कंपनी के लिए जो पैसे से रिलेटेड काम कर रही है। Sale of security of the company, again purchase of security अगर ऑपरेटिंग है तो सेल ऑफ सिक्योरिटी भी ऑपरेटिंग होगा, yes it is operating. Next, dividend and interest received on security, again हमारा काम ही है सिक्योरिटी को परचेज सेल करना, उसके ऊपर की इनकम, उसके ऊपर का एक्सपेंस, सब ऑपरेटिंग है हमारे लिए, ठीक है। Dividend paid to share holders, ये कभी किसी भी कंपनी के लिए ऑपरेटिंग नहीं हो सकता। शेयर होल्डर का मतलब ही यही होता है कि कोई हमें पैसा दे रहा है, शेयर होल्डर्स हैं, ओनर्स हैं, उनको हम डिविडेंड पे कर रहे हैं, तो ये हमेशा फाइनेंसिंग ही रहेगा, हमेशा, ठीक है। तो ये ऑपरेटिंग नहीं है फाइनेंशियल कंपनी के लिए। Then interest paid on borrowing, borrow क्या करना क्या काम है हमारा, बोरो करना काम है हमारा, उसके ऊपर का खर्चा, normal course of business, that is why it is operating for the financial enterprises. ध्यान रखना है, फाइनेंशियल एंटरप्राइजेस के लिए interest paid on the borrowing is a operating, क्योंकि बोरो करना, बोरो देना, ये दोनों ही काम है उनका। सेम है देखो, लोन एंड एडवांसेस मेड, हमने सामने वाले को पैसा दिया, यही तो काम है, तो इसीलिए यही हमारा ऑपरेटिंग एक्टिविटी है, ध्यान रखना है। Receipt of loan and advances made, पैसा आ गया जो दिया था, ऑपरेटिंग, क्योंकि यही काम है। सेल पर, sale purchase of what, money, sale purchase क्या हुआ, लोन देना, लोन लेना, बोरोइंग देना, बोरोइंग लेना, ये सब चीजें ही हमारा काम है। तो except this E part, everything else is operating for financial company, financial, ठीक है। Non-Financial के लिए क्या है ये, चलो Non-Financial के लिए देखते हैं हम क्या है ये।
पहला, purchase of security of a business. हमने आई थिंक लास्ट क्वेश्चन में एक जगह किया था, जब भी कंपनी सिक्योरिटीज परचेज करती है, if it is non marketable securities purchase करती है तो वो इन्वेस्टिंग है लॉन्गर टाइम बेनिफिट के लिए। तो मतलब पहला वाला इन्वेस्टिंग एक्टिविटी है, मैं आई ए लिख रही हूँ, इन्वेस्टिंग एक्टिविटी हो गया। ब्रोकरेज पेड वो उसी के ऊपर है, इन्वेस्टिंग वाले सिक्योरिटीज के ऊपर है, इसीलिए ये भी इन्वेस्टिंग एक्टिविटी है, ठीक है। Sale of security again investing activity, क्योंकि sale and purchase of security both are investing, ठीक है, तो ये भी इन्वेस्टिंग हो गया। इंटरेस्ट डिविडेंड रिसीव्ड है, ऑब्वियसली ये भी आपका इन्वेस्टिंग हो गया, क्योंकि उस इंटरेस्ट किस पे मिल रहा है, सिक्योरिटीज पे। सिक्योरिटीज क्या है, एसेट ऑफ द कंपनी, तो एसेट से रिलेटेड कोई भी हमारे पास रिसिप्ट होता है तो वो इन्वेस्टिंग है, ठीक है। Dividend paid to share holders, मैंने आपको अभी बताया dividend paid to share holders कभी भी never it will be a operating sum for any enterprise, financial हो Non-Financial हो, ये हमेशा फाइनेंसिंग एक्टिविटी रहेगी, ये हमेशा फाइनेंसिंग एक्टिविटी रहेगी। Interest paid to borrowing on the borrowing, borrowing एक नॉर्मल कंपनी के लिए क्या है, फाइनेंस, उसके ऊपर का खर्चा, फाइनेंसिंग एक्टिविटी, तो this is also financing activity. Next, loan and advances made, आपने किसी को पैसा दिया है तो वो आपका इन्वेस्टमेंट होगा, लॉन्गर टाइम बेनिफिट है, इसीलिए that will be your investing activity. Investing, receipt of this again investing, क्योंकि लोन देना लोन लेना दोनों ही इन्वेस्टिंग होता है normal, normal Non-Financial company के लिए। तो ये Non-Financial कंपनी के लिए इन्वेस्टिंग है, ये फाइनेंसिंग है, ठीक है। फाइनेंसिंग कंपनी के लिए except this E part everything else is operating, क्योंकि पैसे से ही डील करती है फाइनेंसिंग वाली। तो इसको बहुत अच्छे तरीके से समझो। अगर एक फाइनेंशियल एंटरप्राइज है तो उसके लिए पैसा लेना, सिक्योरिटीज खरीदना, ये सब चीज़ों का ही काम है। तो बेसिक जो हमारी कंपनीज के लिए इन्वेस्टिंग है कई कई जगह पर, वो उनके लिए ऑपरेटिंग है। तो ध्यान रखना है, क्लासिफाई करना इस तरीके से हमें आना चाहिए। कोई बात नहीं, इसके बाद हम देखेंगे क्या इनफ्लो है क्या आउटफ्लो है, उसको समझने की कोशिश करेंगे। अब हम बात कर रहे हैं कि कैश आ रहा है हमारी फर्म में, जा रहा है या कुछ भी नहीं हो रहा है, नो इनफ्लो नो आउटफ्लो। कौन सी ट्रांजैक्शन से हमें पता चलेगा कि पैसा आ रहा है, कौन सी ट्रांजैक्शन से हमें पता, पता चलेगा कि पैसा जा रहा है? बिजनेस से, अकाउंट से नहीं, बिजनेस से। समझना है हमें ये बात। बिजनेस में पैसा आना इनफ्लो, जाना आउटफ्लो, उसका कोई चेंज ना होना नो फ्लो, ठीक है। तो अब हमें ये ट्रांजैक्शंस में बताना है कि पैसा आ रहा है जा रहा है क्या। चलो स्टार्ट करते हैं फर्स्ट से। Sale of fixed asset book value 50,000 at a loss of 5,000, मतलब मैंने 5,000 रुपए कम पे 50,000 रुपए की चीज बेची तो 45,000 तो मिले ना, पैसा तो आया बिजनेस के अंदर, that is why here it is inflow.
This is inflow, पैसा आ रहा है। Purchase of stock in trade for cash, आप परचेज कर रहे हो रॉ मटेरियल तो पैसा दे रहे हो, क्या हो रहा है ये? आउटफ्लो, हमारा कैश जा रहा है। समझना है कैश आ रहा है या जा रहा है। Next, purchase of fixed asset against issue of shares, पैसा गया क्या? हमने एसेट तो ले ली, हमने मशीन तो ले ली, लेकिन हमने क्या किया, उसके बदले शेयर दे दिए, तो पैसा गया क्या? नहीं, पैसे तो कहीं भी नहीं गए, ना ही कैश में से गया, ना ही बैंक में से गया, कुछ नहीं। तो दिस इज नो फ्लो, कुछ भी नहीं हुआ कैश का, ना ही आया ना ही गया। Cash received from debtors rupees ten thousand, पैसा मिला है, आया है, है ना, तो दैट इज इनफ्लो। ध्यान रखना है, पैसा आया है क्योंकि डेटर ने पैसा पे किया है। चलिए the next one, cash deposit into bank. अब सोचेंगे हम कैश डिपॉजिट किया तो पैसा आ गया है ना, विड्रॉ किया तो निकल गया, ऐसा नहीं है। बिजनेस का ही बैंक अकाउंट होता है, बिजनेस का ही कैश होता है, तो कैश में से निकाल के बैंक में डाल दिया बिजनेस ने, तो बिजनेस में क्या फर्क पड़ा? कुछ नहीं। दिस इज नो फ्लो, ध्यान रखना है, this is no flow. Again same, cash से आप, आपने कैश विड्रॉ किया बैंक से, तो क्या फर्क पड़ा? कैश में आ गया बैंक वाली चीज, बिजनेस के अंदर तो कुछ आना जाना नहीं हुआ ना बाहर से, एक्सटर्नल से, तो इसीलिए इसका no flow, this is also no flow. Next, issue of fully paid bonus share. Word bonus share, bonus share का मतलब होता है कि जो मेरे शेयर होल्डर्स हैं मैं उनको एक्स्ट्रा शेयर दे रही हूँ विदाउट मनी, विदाउट मनी। इसका मतलब पैसे तो नहीं आ रहे, पैसे नहीं आ रहे हैं तो ये नो फ्लो, ना जा रहे हैं ना आ रहे हैं, तो कोई फ्लो नहीं है। Next, declaration of final dividend of rupees twenty five thousand, declare किया है, दिया थोड़ी है, डिक्लेरेशन है ना, नॉट पेड। अगर ये पेड होता तो ये आउटफ्लो था, डिक्लेयर किया है मतलब हम नेक्स्ट ईयर देंगे, अभी नहीं दे रहे हैं, समझो। डिक्लेरेशन ऑफ फाइनल डिविडेंड हमने डिक्लेयर किया है कि वी विल गिव, बट दिया तो नहीं है ना, तो अभी के लिए नो फ्लो। नेक्स्ट ईयर जब दे देंगे तब हम कहेंगे it is outflow, not now. Increase in the bank overdraft. Bank overdraft क्या है? जो बैंक हमें पैसा एक्स्ट्रा देता है, थोड़ा सा भी चलो और ले लो और ले लो, तो इनडायरेक्टली हमारे अकाउंट में क्या आया, वो आ गया हमारे अकाउंट में पैसा, इनसाइड, दैट इज इनफ्लो, हमारा पैसा आ गया है, ठीक है। लास्ट है डिक्रीज इन कैश क्रेडिट, हमने क्रेडिट लिया हुआ था बैंक से, छोटा छोटा क्रेडिट, वो हमने कम कर दिया, पैसा दे दिया है, so that is why it is outflow.
ध्यान रखना है external, external not internal. Externally अगर हम किसी से लेना देना करते हैं तो वो इनफ्लो आउटफ्लो होता है, लेकिन इंटरनली एक दूसरे को बैंक से कैश में डाल देना, कैश से बैंक में डाल देना, ये सब फ्लो नहीं होते हैं, ये फ्लो नहीं है, ध्यान दो। आउटसाइड, आउटसाइड द बिजनेस जो सप्लायर्स हैं, जो डेटर्स हैं, उनसे हमसे लेना देना होता है, तो that is inflow outflow, not this bank वाला पार्ट, ठीक है। तो आपको समझना है क्या इनफ्लो है क्या आउटफ्लो है, this you can see again, कोई प्रॉब्लम नहीं है, एक बार देख लो सारी ट्रांजैक्शन, क्योंकि अब हम स्टार्ट करने वाले हैं सम्स, तो प्रैक्टिस शुरू होने वाली है। अब थ्योरी का पार्ट खत्म हो जाता है, इनफ्लो आउटफ्लो भी हो गया, सारी एक्टिविटीज़ भी हो गई, सब प्रॉपर हो गया। एक बार दोबारा देख लो अगर नहीं समझ आए, क्योंकि बेस है ये। फिर आप हम स्टार्ट करेंगे प्रैक्टिकल क्वेश्चंस। प्रैक्टिकल क्वेश्चंस में ध्यान देना, नोटबुक रखना अपने पास, लिखना ज़रूरी है।